नमश्कार दोस्तों मार्केट 11 में आप सब लोग का स्वागत है चली देखने मार्केट कैसा भी आप कर सकता है सेकिंड हाफ में अगर हम करेंटली निफ्टी बैंक निफ्टी के बात करें तो एक गाप आप ओपनिंग देखने को मिलिए निफ्टी आपका ट्रेट कर रहा है आराउंड 17 ता 118 पर बैंक निफ्टी आपका ट्रेट कर रहा है अराउंड 39500 पर समझने की कोशिस करते हैं कि मार्केट के साइड मूवमेंट कर सकता है तो थोड़ा सा गैप आप ओपनिंग में नॉमली मार्केट या तो थोड़ा था प्रॉफिट बुकिंग के लिए आता करने के लिए नीचे आये 17 ता 50 तक उसके बाद अगर यह उपर मूव करने की कोशिस करता है तो पॉसिबिल्टी बन सकते हैं ट्रेंड बनने की अदरवाइस यह थोड़ा सा साइडवेस की आज के टेडिंग सेशन में अखलाल दिख सकता है और थोड़ी बहुत आज थोड़ा सा आपको मैं ट्रेडिंग नहीं कर रहा हूं आज की ट्रेडिंग सेशन में क्योंकि आपको पता है कली मैंने आपको बता जाते कि आज मैं चुट्टी है तीन दिन आराम से मज़े करूँ आप देख लो यहां पे अगर 17 ता 150 की उपर सस्टेन करता है तो आप 17,450, 17,500 तक नहीं चला जाता तब तक मैं सेलिंग करने के लिए कोई मोड में नहीं हूं फिलाल यह चीज क्लिरली समझ लीडिए अगर आज के टेडिंग सेशन के साफ से देखा जाए तो option chain data में जो changes आ रहे हैं वो हम एक बार देख लेते हैं यहां पर करेंटली आपको दिखेएगा कि 17,100 की जो call है वहाँ पर 648 लाग का open interest खड़ा हुआ है बट 17,100 की call पर अभी भी 62 लाग का open interest खड़ा हुआ है क्योंकि put writers का confidence नहीं है वोपर की side पर call writers अपनी position को hold कर रहे हैं क्योंकि आपको दिख रहा है 17,100 की call पर 62 लाग का open interest होना यह indicate करता है कि market अभी भी थोड़ा सा weakness दिखा सकता है इसलिए यह call writers अपनी position को छोड़ नहीं रहे हैं ठीक है न इतना समझ में आ गया चाट पर चलते हैं तो आपको दिखेगा यहाँ पर अगर हम यहाँ पर one minute का high और low mark करें तो सबसे पहले यह हमारे पास high है ठीक है और यह हमारे पास low है अभी market इस channel के अंदर काम काच कर रहा है तो यहाँ पर कुछ हमारे पास है नहीं इस channel के नीचे जाता है तो जायती ब bank nifty के बात कर लेते हैं तो bank nifty को भी देख लेते हैं around 39 400 के आसपास यह थोड़ा सा काम काच करने की कोचिस कर रहा है यह आपका high है और low की बात करें तो यह आपका low है अभी इस channel के अंदर काम काच कर रहा है तो side सी बात है कोई view बनता ही नहीं है नीचे की side निकलेगा और फिर आपके पास multiple support है क्योंकि 39 250 एक support है उसके बाद आपका around expect कर सकते हैं कि 39 05 भी आपके पास एक support है तो यहां कहीं तक आएगा तो यहां से एक pullback आ सकता है तो selling का मेरा कोई view नहीं है इसलिए मैं यहां पर आपको short करने की सला बिल्कुल नहीं दे रहा हूं buying का setup बनता है तो buy कर लीजिएगा यहां पर otherwise आप trading session avoid भी कर सकते हैं जिसको short करना है वह अपना stop loss day high का लगा के short कर सकता है यह चीद आप clearly समझ लीजिए short की सला क्यों नहीं है क्योंकि over the night जो US market के अंदर एक rebound zone देखने को मिला जिसमें की Nasdaq करीब आपका 5% और Dow Jones करीब एक परसेंट से ऊपर चड़के बंद हुआ है क्योंकि 371 पॉइंट डाव जोंस चलाता और मैं बताऊं clearly यह हो सकता है थोड़ा साइडवेस ही trade करें तो जादा कुछ मैं आज प्लान नहीं कर रहा हूँ जो भी ट्रेट प्लान करूंगा मंडे के लिए करूंगा आज की मेरी तरफ से आपकी भी चुट्टी मेरी भी चुट्टी आप enjoy कर सकते हो almost Friday का trading session Monday का trading session oh sorry Friday चु चुट्टी और Sunday चुट्टी तीन दिन चुट्टी चुट्टी enjoy the चुट्टी ठीक है तो I hope दोस्तो यह particular data आपको समझ में आ गया होगा दोस्तो फ्लाले इस वीडियो में इतना है I hope यह वीडियो आपको पसंद आएगा वीडियो पसंद आता है तो like and share जरू करिएगा और सब्सक्राइब कर लिए क्योंकि मैं आपको दिल लेका आता हुआ हर दिन आपके लिए नहीं वीडियो इसी के साथ शुक्रिया दोस्तो जैह हिंद